सो हेलो विजार्ड विच और अनजान मगलू लोगों, जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों finally Harry Potter And The Cursed Child को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट आई है और इसे मैं ना ही लीक बोलूँगा ना ही र्यूमर बोलूँगा, बल्कि एक परफेक्ट न्यूज़ बोलूँगा, क्योंकि एक परफेक्ट न्यूज़ पेज से ये न्यूज़ आई है। आप लोग पहले इस पोस्ट को देखिए। अब इसमें साफ साफ बताया गया कि हैरी पॉटर जो है वो डेवलपमेंट में आ चुकी है, वो भी हैरी पॉटर, एमा वाटसन और रॉन का रोल जिन्होंने प्ले करा है, यानी Daniel Radcliffe, Emma Watson, Rupert Grint, वो भी इस मूवी में होने वाले हैं। तो आप लोगों का इस बारे में अब क्या मानना है, क्या ये न्यूज़ सच है या फेक है? भाई मेरा तो ये मानना है कि ये न्यूज़ हंड्रेड परसेंट सच है, क्योंकि आप इन पेजेस के फॉलोअर देखिए जिन दोनों ने ये पोस्ट डाली है, मिलियंस में भी फॉलोअर्स है और इन पेजेस को बड़े-बड़े सुपरस्टार्स ने भी फॉलो कर रखा है, जैसे कि टॉम फेल्टन हो गया, टॉम हॉलैंड हो गया। तो ये फेक न्यूज़ तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगती है। और स्पाइडरमैन नो वे होम की काफ़ी ज़्यादा लीक्स मैंने, मैंने इन्हीं पेजेस पर पढ़े थे, मुझे अभी भी याद है। सो मैं इन पेजेस की न्यूज़ को हमेशा से हंड्रेड परसेंट सही मानता हूँ। और यहाँ तक कि Ant-Man and the Quantumania की मार्वल की जितनी भी मूवीज़ आती है, सबके बेहतरीन से बेहतरीन न्यूज़ इन पेजेस पर मिल जाते हैं। तो भला हैरी पॉटर की ये रॉन्ग न्यूज़ क्यों दिखाएंगे हमें, मुझे ये जानना है। और मेरे हिसाब से अब finally Harry Potter And The Cursed Child development में आ चुकी है। और मैं 2022 से ये कहता आ रहा हूँ कि वार्नर ब्रोस कोई ना कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट ज़रूर करने वाला है। अब मैं आप लोगों को प्रॉपरली बताता हूँ कि हुआ क्या था। अब देखो 2021 में सबसे पहला leak Harry Potter And The Cursed Child का ये आया था कि हैरी पॉटर मूवी वन और टू के डायरेक्टर जो है वो Harry Potter And The Cursed Child को फिर से बनाना चाहते हैं ओल्ड कास्ट के साथ ही। फिर 2022 में हमें रियूनियन देखने को मिला जिसमें वो डायरेक्टर भी आया था और हैरी, रॉन, हरमाइनी मतलब सारे कैरेक्टर आए थे। और पहले डैनियल रेडक्लिफ हैरी पॉटर का रोल प्ले करने के लिए मना करते थे वापस, लेकिन 2022 में अचानक से वो कहने लग गए कि हाँ अब मैं कर सकता हूँ, और एमा वाटसन भी रेडी है। और अभी हाल ही में मैंने आप लोगों को बताया है कि 2023 की स्टार्टिंग में ही रूपर्ट ग्रिंट ने भी ये बोला कि मैं Harry Potter And The Cursed Child का रोल प्ले करने के लिए तैयार हूँ। तो ये पूरा बेस सेटअप किया गया था और मेरे हिसाब से फाइनली शूटिंग जो है स्टार्ट हो चुकी है, या हो सकता है काफ़ी टाइम भी हो गया हो शूटिंग स्टार्ट हुए हुए, इसलिए एक हल्की सी न्यूज़ निकाल दी हाइप बनाने के लिए। हालांकि वार्नर ब्रोस ने ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है, क्योंकि कंफर्म वो जब भी करेगा जब कोई ट्रेलर वगैरह तब तक नहीं बना देता, या फिर जब तक कोई टीजर भी नहीं बना देता। अब मेरे हिसाब से वार्नर ब्रोस जो है ना वो इस न्यूज़ को गलत ठहराने की कोशिश करेगा या कोई ना कोई अपडेट ज़रूर देगा कि Harry Potter And The Cursed Child development में नहीं है। अब सोचो वो ये ऐसा क्यों करेगा, क्योंकि ये हाइप बनाने के लिए मूवी की। ऐसा होता है कि हाइप बनाने के लिए बोल देते हैं कि अभी नहीं है, अभी डेवलपमेंट में नहीं है, नहीं कर रहे, फिर जब एकदम से टीजर आता है तो करोड़ों व्यूज़ आ जाते हैं। तो ये सब स्ट्रेटजी होती है मेरे हिसाब से, क्योंकि वार्नर ब्रोस ने अभी तक कोई भी कंफर्मेशन या ये नहीं बताया है कि हैरी पॉटर कर्स्ड चाइल्ड आएगी या नहीं आएगी। तब वो इस न्यूज़ के बाद एकदम बता दे तो फिर तो कुछ अटपटा सा लगेगा ना।
अब मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट श्योर है कि Harry Potter And The Cursed Child आने वाली है। और हाँ, आप लोगों में से बहुतों को लगता है कि स्टोरी बकवास है और मुझे भी लगता है स्टोरी बकवास है। इनफैक्ट मैंने टॉप टेन फैक्ट के ऊपर भी Harry Potter And The Cursed Child के ऊपर वीडियो बनाई थी कि, कि टेन ऐसे फैक्ट जो कि काफ़ी ज़्यादा बकवास थे Harry Potter And The Cursed Child में, बट काफ़ी ऐसे सीन्स थे जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे यार, जिनके ऊपर मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और आप लोग comment करके बताइए कि अगर Harry Potter And The Cursed Child आई तो आप लोग कैसी स्टोरी को देखना चाहते हैं, क्योंकि स्टोरी तो थोड़ी बहुत चेंज होगी ही, कर्स्ड चाइल्ड की जैसी स्टोरी रहेगी बट थोड़ी बहुत तो चेंज होगी ही। बाकी आप लोगों को इस बारे में क्या मानना है मुझे comment बॉक्स में नीचे लिखकर ज़रूर बताना। और Harry Potter And The Cursed Child से तो यार अब ये पहली न्यूज़ आई है और अभी बहुत सारी न्यूज़ के लिए आप तैयार रहिए, जो भी न्यूज़ आया करेगी मैं वीडियो फटाफट बना दे करूँगा। और मैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि Harry Potter And The Cursed Child आने वाली है और इनफैक्ट 2024 में आने वाली है, क्योंकि 2023 के एंड तक हमें कोई टीज़र या ट्रेलर देखने को हंड्रेड परसेंट मिल सकता है। तो दोस्तों ये थे मेरी आज की वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को जरूर लाइक कर देना।